Haryana में डॉग्स पालने के शौकीन लोगों के लिए एक ज़रूरी खबर है। Haryana में डॉग्स के काटने के बढ़ते मामले अब चिंता का विषय बनते जा रहे हैं। पालतू हो या आवारा, आए दिन किसी न किसी पर डॉग्स के हमले की घटना सामने आ रही है। इसी के चलते Haryana में अब बिना अनुमति कुत्ते पालने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। आपको बता दें कि अभी हाल ही में लखनऊ में एक पिटबुल dog ने अपनी मालकिन पर हमला कर उन्हें मार दिया था। वहीं नोएडा में एक आवारा dog ने आठ माह की बच्ची को नोच कर मार डाला था। इस मामले को देखते हुए अब Haryana प्रशासन सतर्क हो गया है, जिसके बाद से सरकार ने ये फैसला लिया है, जिससे इन हमलों को कम किया जा सके। Haryana सरकार ने निर्देश जारी किया है कि बिना परमिशन के कुत्ता पालना अवैधानिक माना जाएगा। dog लवर्स को इसके अलावा लाइसेंस लेना होगा। इसके लिए उन्हें एस पोर्टल पर जाकर आवेदन करना होगा। Haryana सरकार के इस फैसले को राज्य में सख्ती से लागू करने जा रही है। बिना लाइसेंस के dog पालने पर पाँच हजार रुपये का जुर्माना और जेल का प्रावधान है। ये नियम 2005 में बनाया गया था और इस साल अगस्त में इस नियम में संशोधन करके इसकी नोटिफिकेशन जारी की गई थी। लेकिन अब Haryana सरकार इसे सख्ती से लागू करने के मूड में है। अगर कोई शख्स नियमों का उल्लंघन करता है तो उस पर जुर्माना लगाकर कार्रवाई भी की जा सकती है। dog पालने के इच्छुक लोगों को सरकार द्वारा जारी कुछ जरूरी नियमों का पालन करना बहुत जरूरी है। इसके तहत एक मकान मालिक सिर्फ एक ही कुत्ता रख सकेगा। इसके अलावा कुत्ते को सार्वजनिक स्थान पर ले जाने या टहलाने के लिए बाहर ले जाते समय कुत्ते के मुंह पर मास्क पहनाना अनिवार्य होगा, जिससे वह किसी को काट ना सके। नियमों का उल्लंघन होने पर डॉग्स के मालिक के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। नियमों का पालन न करने पर पाँच हजार रुपये का जुर्माना और जेल का प्रावधान होगा। एक मकान मालिक सिर्फ एक ही कुत्ता रख सकेगा। कुत्ते को सार्वजनिक स्थान पर ले जाने से पहले उस पर मुखौटा लगा होना बहुत जरूरी होगा। नियमों का उल्लंघन होने पर कुत्ते के मालिक के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश जारी किए गए हैं। आपको बता दें कि कुत्ते पालने के शौकीनों के शहर गुरुग्राम में लोगों के घर में पाँच हजार से पचास हजार रुपए से ज्यादा कीमत वाले कुत्ते पल रहे हैं। इसके लिए नगर निगम से लाइसेंस भी नहीं लिया गया है। खास बात यह है कि लोगों को इस बात की जानकारी ही नहीं है कि नगर निगम से लाइसेंस लेना बहुत ज़रूरी है। यही वजह है कि पिछले लगभग पाँच साल में नगर निगम से कुत्तों के मात्र 101 लाइसेंस ही जारी हुए हैं। कुत्तों का लाइसेंस नहीं लेने पर निगम ने अभी तक कोई चालान या कार्रवाई नहीं की है। कुत्ते के काटने या विवाद होने के बाद ही लाइसेंस चेक किया जाता है। कुत्ते द्वारा किसी व्यक्ति को काटने की शिकायत करने पर कुत्ते का निगम के शेल्टर होम भेजा जाता है। कई बड़ी आलीशान सोसाइटियों में लोगों ने घरों में husky, Tibetan, mastiff, greyhound, Doberman, Rottweiler, Great Dane, American pitbull जैसी महंगी नस्ल के कुत्तों को पाल रखा है, लेकिन कुत्तों के नगर निगम में रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया गया। बता दें, गत सप्ताह शहर के सिविल लाइन क्षेत्र में एक पिटबुल नस्ल के कुत्ते ने एक महिला को काट लिया था। उसके बाद कुत्ते को निगरानी के लिए निगम के शेल्टर होम में रखा गया। लाइसेंस लेने में ये नियम शर्तें लागू होती हैं। और भी कई अपडेट्स और ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए TV9 Punjab-Himachal. अभी दीजिए इजाज़त। नमस्कार।